हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है आपको mechanical कोर्स से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में जो है आपको जो है वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। अगर आप देखेंगे तो गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस को लेकर के काफ़ी सारी वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएंगी। जो ई बुक्स मेरे द्वारा लिखी जा रही हैं वो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे उनकी रिव्यूज़ और उनकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। इसके अलावा जो है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे जो है mechanical के जो सब्जेक्ट्स हैं, जैसे आपका applied mechanics, strength of material, theory of machine, machine design, आपका थर्मल इंजीनियरिंग और आपका जो है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग और आपका मोटिवेशनल वीडियोस, अदर वीडियोस, आपको ये सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। इसमें आपको जो है काफ़ी सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी आपके mechanical कोर्स से रिलेटेड। और जो mechanical and allied branches हैं, अलाइड ब्रांचेज मतलब production engineering, industrial engineering, mechanical maintenance, automobile engineering, aeronautics engineering, उन स्टूडेंट्स के लिए भी जो है हम मेरा जो यूट्यूब चैनल है बहुत ही एडवांटेजेबल है, जिससे कि आपको मेरे चैनल से जो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी mechanical कोर्स से रिलेटेड। इसके अलावा जो नॉन टेक्निकल जो पार्ट होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए, तो उससे रिलेटेड वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी वर्बल नॉन वर्बल से रिलेटेड। और इसके साथ साथ जो है जो mechanical की जो कंपनीज हैं, जैसे आपका बीपीसीएल और आपका उसके बाद आपका आईजीएल हो गया और बैक्टेल हो गया, आपका डीआरडीओ हो गया, ठीक है ना, मारुति सुजुकी हो गया, तो इन सभी के जो ऑफ कैंपस on campus जो इंटरव्यूज़ हैं उनकी वीडियोस भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे जो है मिल जाएंगी। चलिए आज हम बात करते हैं Honda Company की। तो Honda Company का जो off campus mechanical का जो interview था, आज मैं आपको वो उसके बारे में जो है इन्फॉर्मेशन दूंगा कि एक स्टूडेंट का जो है होंडा में सिलेक्शन हुआ ऑफ कैंपस में, तो उससे कुछ क्वेश्चंस की इन्फॉर्मेशन मुझे मिली, तो वो क्वेश्चंस जो हैं मैं आपके सामने रख रहा हूँ, जो कि आपके interview की प्रिपरेशंस में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। हालांकि interview में बेसिक क्वेश्चन कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है और एचआर में आपके जो फैमिली बैकग्राउंड है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बाकी दूसरी चीज़ ये है जो इम्पोर्टेंट बात है, जो कंपनीज़ हैं, जितनी भी कंपनीज़ हैं जो कि चाहे ऑन कैंपस में आती हो या ऑफ कैंपस में हो, उनका जो selection criteria, सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो चेंज हो जाता है टाइम टू टाइम, क्योंकि डिपेंड करता है कि कितनी उनकी यहाँ रिक्रूटमेंट है, रिक्वायरमेंट कितनी है उनको और उसमें कितने एप्लीकेंट जो हैं उसमें आए हैं। अगर एप्लीकेंट बहुत ज़्यादा आ जाते हैं तो या तो कंपनी उसमें जो परसेंटेज criteria है वो बढ़ा देती है, या फिर उसमें टेस्ट के बिहाफ पे जो है कंपनी जो है सिलेक्शन करती है फर्स्ट राउंड के लिए।
या फिर यही कंपनी जो है परसेंटेज criteria भी बढ़ा देती है, साथ में फिर टेस्ट भी करती है कंडक्ट, और उसमें से जो बच्चे क्रीम की जो क्रीम बच्चे निकलते हैं फिर उनका जो वो आगे राउंड लेती हैं। और राउंड्स भी कंपनी पे डिपेंड करता है कि वो कितने राउंड रखना चाहती हैं, two round, three round, four round. कभी-कभी ऐसा होता है कि पहला आपका परसेंटेज criteria राउंड रख दिया, दूसरा जो आपका नॉन टेक्निकल टेस्ट रख दिया, तीसरा आपका जीडी रख दिया, चौथा आपका टेक्निकल रख दिया। कभी-कभी होता है कि जीडी नहीं रखा, टेस्ट के बाद टेक्निकल interview रख दिया। तो डिपेंड करता है कंपनीज किस तरीके से जो है रिक्रूटमेंट करना चाहती है और उनको कितनी जल्दी रिक्वायरमेंट है इंजीनियर्स की, ठीक है ना। तो चलिए आज की इस वीडियो में HONDA COMPANY के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपसे रख रहा हूँ जो कि पूछे गए थे, और ये क्वेश्चंस आपको भी काफ़ी हेल्प करेंगे आपको टेक्निकल interview की प्रिपरेशन करने में, ठीक है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है tell me about yourself. ये क्वेश्चन हर बार आप सभी के सामने आता है और हर बार मैं इस क्वेश्चन को जो है आपके सामने रखता भी हूँ। और मैंने देखा कि जितनी भी कंपनीज हैं सबसे पहले इसी क्वेश्चन को पुटअप करती हैं और यहीं से जो है कंपनी जो है एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट जो है आइडिया लगा लेती हैं कि आपका जो वे ऑफ टॉकिंग है, प्रोनाउंसिएशन है, आपका कॉन्फिडेंस जो है कितना है। तो और दूसरा आपके बारे में एक जनरल इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि आपका नाम क्या है, आपने क्या किया है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या रही है, और क्या कितना परसेंटेज आपका एग्रीगेट रहा है, और अभी जिस भी क्वालिफिकेशन में आप BTECH में या diploma में हैं तो आपका ओवरऑल क्या परसेंटेज चल रहा है। बाकी आपका रेज्यूम भी रहता है उनके पास, आपके सीवी से भी उनको इन्फॉर्मेशन मिलती है, बट एक बार कंफर्म हो जाता है आपसे वे ऑफ टॉकिंग करके। तो बहुत इंपॉर्टेंट है सभी कोई कंपनीज का पहला क्वेश्चन ही रहता है tell me about yourself. और ये क्वेश्चन में जैसा मुझे बच्चे बताते हैं सेम वैसे ही क्वेश्चन आपके सामने मैं रख देता हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन यही रहता है कंपनीज का। चलिए सेकंड क्वेश्चन जो पूछा था, पूछा what happen if we put petrol in a diesel engine, कि यदि डीजल इंजन में हम पेट्रोल रख दें या पेट्रोल डाल दें तो क्या होगा। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसमें मैं इसका आंसर आपको वैसे बता रहा हूँ। तो इसमें आप कह सकते हो due to low compression self ignition temperature of petrol is high, as result petrol will not complete burn while use in diesel engine. क्योंकि जो हमारा जो पेट्रोल है वो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर जो होता है पेट्रोल का वो ज़्यादा होता है और इसी कारण जो उसका लो कंप्रेशन होता है, तो इस कारण जो है वो कम्प्लीटली बर्न नहीं होगा डीजल इंजन में, ठीक है ना। तो ये इसका जो है सटीक आंसर होगा, ठीक है। मैं दोबारा बता दूं, due to low compression self ignition temperature petrol is high, as result petrol will not completely burn while using diesel engine, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। चलिए अब लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, how to analyse size of hole according to size of bolt size M twelve. मतलब एक बोल्ट है आपका एम ट्वेल्व साइज दे दिया बोल्ट का, अब उसके हिसाब से आप कैसे एनालाइज करोगे कि जो होल जो बनेगा उसके लिए उसका साइज़ क्या होगा होल का, ये आप कैसे एनालाइज करोगे। आपको होल के जो साइज़ है उसको आपको एनालाइज करना है, ठीक है ना। तो वो आप कैसे एनालाइज करोगे, तो उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम जो बोल्ट है, बोल्ट जो साइज़ दिया है उसकी जो हम पिच निकाल ले लेंगे। उसकी जो पिच आएगी ट्वेल्व एम एम बोल्ट की जो पिच होती है वो होती है हमारी one point seven five M M, ठीक है, one point seven five M. तो जो बोल्ट का जो हमें साइज़ है वो एम ट्वेल्व और ट्वेल्व है, तो twelve minus one point seven five कर देंगे तो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे पास निकल के और माइनस करने के बाद टेन पॉइंट आपका टू फाइव, ठीक है। ये साइज हमारे पास आ गया, ये हमारा होल का साइज़ आ गया, ठीक है ना। तो एम ट्वेल्व जो बोल्ट है उसके लिए जो हमें ड्रिल करना पड़ेगा होल का, उसका जो साइज़ होगा हमारा ten point two five M M, ठीक है ना। इस साइज़ का जो है होल हमें होल करना होगा, या तो इस साइज़ के हम ड्रिल बिट ले लेंगे, है ना, या तो ड्रिल बिट कर लीजिए या ड्रिल होल जो है हमें इस साइज़ का लेना पड़ेगा, जिसमें कि हमारा एम ट्वेल्व जो बोल्ट है वो उसमें फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है what is the difference between shaping and hobbing machine. जो शेपिंग और हॉबिंग मशीन जो है उसमें क्या डिफरेंस होता है। तो शेपिंग मशीन जो होती है वो हमेशा हम जो यूज़ करते हैं मशीनिंग सरफेस फिनिशिंग के लिए हम यूज़ करते हैं, या फिर हम जो है आ, कोई अगर स्लॉट या कुछ वो कट करना है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं। और शेपिंग मशीन में अगर देखा जाए जो हमारा वर्क पीस का जो साइज़ है उसको हम डिक्रीज़ कर देते हैं, है ना, तो वो जब मटेरियल रिमूव होगा तो साइज़ जो है वो डिक्रीज होगा, कोई ना कोई शेप जो इसमें क्रिएट होगी with the help of the shaping machine. लेकिन हम हॉबिंग मशीन की अगर हम बात करें तो हॉबिंग मशीन जो हम यूज़ करते हैं उसको हम जैसे गियर वगैरह बनाने हैं हमको, उसके लिए हम यूज़ करेंगे, स्प्लाइंस वगैरह बनानी है, ठीक है ना, उसके लिए हम यूज़ करेंगे स्प्लाइंस वगैरह, या फिर स्प्रॉकेट्स, अगर हमको क्या बनाने हैं, स्प्रॉकेट्स बनाने हैं, उसके लिए जो हम जो है आपका हॉबिंग मशीन का हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये इसका प्रॉपर आंसर होगा। चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो आपको what is differential expansion. Differential expansion जो है क्या होता है, तो डिफरेंशियल एक्सपेंशन की अगर बात करें ये एक्चुअली में टरबाइन में होता है।
और टरबाइन में जब हम जहाँ पर हमारी टरबाइन जब स्टीम जो है, टरबाइन जो हमारी स्टीम है जो एडमिट करती है हमारा या एंटर करती है आपका रोटर और केसिंग के अंदर, तो वहाँ पर क्या होता है, ड्यू टू स्टीम टेम्परेचर जो है रोटर और केसिंग में कुछ एक्सपेंशन होता है दोनों में। तो रोटर में भी थोड़ा सा एक्सपेंशन होगा और आपका जो केसिंग है उसकी उसमें हल्का सा एक्सपेंशन होगा। तो और रोटर और केसिंग के एक्सपेंशन का जो डिफरेंस है, ठीक है ना, रोटर और केसिंग के जो एक्सपेंशन का जो डिफरेंस है उससे हम डिफरेंशियल एक्सपेंशन कहेंगे। क्या कहेंगे उसे हम? डिफरेंशियल एक्सपेंशन। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि जब हमारी स्टीम एडमिट करती है हमारा आ, क्या नाम है, एंटर करती है हमारे टरबाइन में, तो उस केस में जो रोटर है और केसिंग में दोनों में एक्सपेंशन होता है, बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब नॉर्मल बहुत मिनिमम अमाउंट इसमें एक्सपेंशन होता है। और रोटर में जो जितना एक्सपेंशन हुआ उसका अपना अलग एक्सपेंशन होगा और केसिंग में जो है अपना अलग एक्सपेंशन होगा उसका, उन दोनों के एक्सपेंशन का जो डिफरेंस होगा वो हमारा कहलाएगा डिफरेंशियल एक्सपेंशन यानी स्टीम टरबाइन। ठीक है, क्लियर? तो ये इसका आंसर होगा। चलिए अब लेते हैं question number six, what is the unit of tensile strength. Tensile strength की जो यूनिट है ये वो पूछ रहा है। तो क्वेश्चन पूछा गया था टेंसाइल स्ट्रेंथ जो होती है उसकी यूनिट क्या है होती है। तो अगर हम बात करें तो उसमें न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आप बोल सकते हो, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या फिर दूसरा हम कह सकते हैं केजीएफ पर मीटर स्क्वायर। ठीक है ना, ये दोनों यूनिट होती है हमारी टेंसाइल स्ट्रेंथ की। तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और केजीएफ पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ये सब जो है दोनों हमारी जो है टेंसाइल स्ट्रेंथ की यूनिट है। चलिए अब लेते हैं question number seven. Question number seven में पूछा गया which material use in railway track. जो हमारे रेलवे के जो ट्रैक्स होते हैं, अब देखो रेलवे के ट्रैक्स होते हैं ना हमारे, तो रेलवे के जो ट्रैक्स होते हैं उसमें जो वो मटेरियल होता है वो कौन सा मटेरियल लगा होता है रेलवे ट्रैक में। तो हमेशा ध्यान रखना उसमें जो होता है मटेरियल होता है हमारा कार्बन, मैग्नीशियम, स्टील। ठीक है, कि कौन सा होता है मटेरियल जो हमारे रेलवे ट्रैक होता है उसमें कार्बन, मैग्नीशियम, स्टील लगी होती है, जिसमें कि हमारा उसमें कार्बन जो होता है वो होता है जीरो पॉइंट सेवन परसेंट। कितना होता है? जीरो पॉइंट सेवन परसेंट। और जो मैग्नीशियम होता है, मैग्नीशियम होता है हमारा उसमें वन परसेंट।
ठीक है, कितना होता है मैग्नीशियम? वन परसेंट, बाकी स्टील होती है इसमें। तो स्टील जो होती है हमारी, जो यूज़ करते हैं हम, कार्बन मैग्नीशियम स्टील होती है, जिसमें zero point seven percent carbon होता है और वन परसेंट इसमें आपका हमारी मैग्नीशियम होती है, ठीक है ना, मैग्नीज होता है उसमें। क्या होता है? मैग्नीज। तो zero point seven percent carbon और वन परसेंट मैग्नीज और रिमेनिंग जो होगा उसमें स्टील होगी। तो ये जो हमारा मटेरियल होता है हमारा कार्बन मैग्नीज स्टील कहलाता है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पूछा है इसमें, in engine when the engine stop are the piston were stopped in between और they complete the process. ये कह रहा है कि अगर हम इंजन को चलता, एक इंजन चल रहा है एकदम से उसको स्टॉप कर दें अगर, तो उस केस में पिस्टन कहाँ पर होगा? पिस्टन, पिस्टन जो है हमारा सिलेंडर में किसी भी एक पोजीशन पर रुक जाएगा या फिर वो कंप्लीट करेगा प्रोसेस को और तब रुकेगा वो। तो ये सब पूछा है, मैं दोबारा बता रहा हूँ। पूछा कि जब हम इंजन को एकदम से स्टॉप अगर करते हैं, बंद करते हैं इंजन को, तो उस केस में जो पिस्टन है वो वहीं पर स्टॉप हो जाता है इस टाइम जहाँ पर होगा, या फिर प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद वो बंद होगा। तो इसका जो आंसर है, when the engine stopped the piston may be varies position like TDC, BDC और इन द मिडल. तो सिंपल सी बात है कि जब हम इंजन को स्टॉप करेंगे तो उसमें जो पिस्टन की जो पोजीशन है वो वेरी कर सकती है, कहीं किसी भी एक पोजीशन पर हो सकता है। तो नंबर ऑफ पिस्टन अगर फोर सिलेंडर इंजन है हमारा तो उसमें चार सिलेंडर चार पिस्टन होंगे, तो उसमें जो है डिपेंड करता है कि उसकी पोजीशन कहाँ पर, टीडीसी पे होगा टीडीसी पे रुक जाएगा, बीडीसी पे होगा तो बीडीसी पे रुकेगा, अगर मिडल में होगा तो वहीं पर वो स्टॉप हो जाएगा। क्योंकि जब इंजन बंद होगा एग्जैक्ट जहाँ पर उसकी पोजीशन होगी तो जो हमारा जो इंजन है पिस्टन जो है उसमें वहीं पर जो है स्टॉप हो जाएगा। तो the piston may vary position like TDC, BDC और in the middle of the cylinder. Okay, चलिए अब लेते हैं question number nine, is flywheel is necessary element for a prime mover. क्या जो फ्लाईव्हील है बहुत ज़रूरी एलिमेंट है प्राइम मूवर के लिए? तो इसका जो आंसर होगा, a flywheel is not essential element for prime mover, it is only used when there are undesirable cyclic fluctuation of energy in output और इनपुट। एक्चुअली जो फ्लाईव्हील है वो जो है हमारा कोई ऐसा एसेंशियल पार्ट नहीं है प्राइम मूवर के लिए, लेकिन मेन चीज़ ये है कि जब हमारे इंजन में जो है आपका अनडिजायरेबल साइक्लिक फ्लक्चुएशन आता है तो उस फ्लक्चुएशन को जो है कंट्रोल करने का जो काम है वो फ्लाईव्हील करता है। मतलब जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी है उसको जो है एब्जॉर्ब कर लेता है और जब रिक्वायरमेंट हो तब उसको रिलीज कर देता है इंजन को एज पर रिक्वायरमेंट। तो मेन जो है फ्लाईव्हील का ये काम होता है, बट ये कि फ्लाईव्हील का यूज़ नहीं करते, जो फ्लक्चुएशन की जो है प्रॉपर प्रॉब्लम वो क्रिएट हो जाती है। तो इसलिए इंजन के अकॉर्डिंग जो है फ्लाईव्हील जो है वो undesirable cyclic fluctuation of energy जो है उसको कंट्रोल करता है। अदरवाइज प्राइम मूवर के लिए उसको ऐसी कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन undesirable cyclic fluctuation of energy को जो है इनपुट आउटपुट के केस में जो है वो कंट्रोल करने का काम करता है, एक्स्ट्रा एनर्जी को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। चलिए अगला question, question number ten, what is the function of bypass filter in DG. जो हमारे सोसाइटीज में डीजीज वगैरह लगे होते हैं तो कह रहा है कि उसमें जो बाईपास फिल्टर लगा होता है उसका फंक्शन क्या होता है। उसका जो फंक्शन होता है वो ये होता है, the bypass filter are use to allow free flow of oil when the filter get closed and the lubricant is unable to flow through the filter media. कहने का मतलब है कि जो बाईपास फिल्टर का मेन फंक्शन होता है डीजी, वो ये होता है कि बाई चांस अगर आपका जो ऑयल फिल्टर जो है किसी कारण से या आ, उसमें कोई अनप्रोटेक्टेड मटेरियल या फिर उसमें डस्ट वगैरह आ गई जिससे कि आपका जो फिल्टर वो क्लोज, क्लोज हो गया है या चौकड हो गया है, तो उस केस में क्या होगा, जो बाईपास फिल्टर है वो फिल्टर से ऑयल को पास न करके वो उसको वहाँ से बाईपास करेगा और हमारे फिल्टर में जाकर जो है जो वर्क है उसको प्रॉपर कर उसको वर्क करेगा, प्रॉपर लुब्रिकेट करने का काम करेगा। और हमारा जो इंजन है, हमारी जो मशीन है उसको सेफ रखने का काम करेगा, ठीक है ना। तो ये काम हमारा जो है बाईपास फिल्टर करेगा हमारे डीजी में आपका या फिर हमारी मशीन्स के अंदर। तो बाईपास फिल्टर जो है बहुत ज़रूरी होता है, जिससे कि अगर बाई चांस फिल्टर अपना काम करना बंद कर दे तो जो लुब्रिकेशन की जो प्रोसेस है वो ना रुके, तो बाईपास फिल्टर जो है फिल्टर से उसको बाईपास करके जो है इंजन को प्रॉपर लुब्रिकेशन करता रहेगा, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात और बतानी थी, वो ये है कि अगर आप जो है किसी भी टेक्निकल interview की प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं तो आप जो है मेरी mechanical की ई बुक है जिसमें कि आपको हंड्रेड क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो इस ई बुक में mechanical companies technical interview questions with explanation, ये मेरी ई बुक है। आ, ये इस ई बुक में जो मैंने हंड्रेड क्वेश्चंस दिए हुए हैं विद आंसर्स, और आपको ये बुक जो है अमेज़ॉन पे मिल जाएगी और आपको ये बुक इंस्टामोजो पे मिल जाएगी और बहुत लीनियंस प्राइस के साथ मैंने इस बुक को रखा है। I think इसका जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है। तो आप इस बुक को अमेज़ोन से लेना चाहते हो तो अमेज़ोन से आप जो इसको किंडल पर आपको मिलेगी ये, आप किंडल से आप इसको जो है वहाँ पर डाउनलोड करें, किंडल पर आप इसको पढ़ सकते हैं। और अगर आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, अपने पास रखना चाहते हैं, तो इंस्टामोजो पे जा कर के जो है आप जो है वहाँ से इस बुक को जो है परचेज़ कर सकते हैं और इसकी पीडीएफ जो आप इसकी डाउनलोड कर सकते हैं इंस्टामोजो पे। तो आपको इंस्टामोजो का लिंक आपको ये दिखाई दे रहा होगा और आपको अमेज़ॉन का लिंक ये दिखाई दे रहा होगा। बाकी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जो है आपको इस ई बुक का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी जाके आप इसको परचेज़ कर सकते हैं।
सेकंड जो मैंने बुक लिखी थी डीआरडीओ की है, इसमें भी आपका 300 टेक्निकल क्वेश्चंस हैं जो कि डीआरडीओ साइंटिस्ट बी में जो पूछे जा चुके हैं। आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जो टेक्निकल interview होता है mechanical में, उसमें कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आप ये मत सोचना कि ये तो साइंटिस्ट बी के वाले स्टूडेंट्स के लिए है, डीआरडीओ की है, तो ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जो क्वेश्चन है वो mechanical फील्ड से पूछे गए हैं। तो इसमें 300 क्वेश्चन है इस बुक में और ये बुक भी बहुत अच्छी है, ये मेरे द्वारा लिखी गई है। तो अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं, इसको भी आप अमेज़ोन से आप किंडल पे इस बुक को आप परचेज़ करके पढ़ सकते हैं। और आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जो है इंस्टा मोजो पे जा कर के जो है वहाँ से आप इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्म में और अपनी प्रिपरेशन को बेटर कर सकते हैं। और इसका प्राइस भी बहुत लीनियन है, आप जाके अमेज़ोन पे भी दे सकते हैं, सेम प्राइस आपको इंस्टा मोजो पे भी मिलेगा। और इस बुक का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इसके बाद जो है जो नेक्स्ट जो मेरी ई बुक है वो आपका थ्योरी ऑफ मशीन की है और इसमें चैप्टर वाइज जो है मैंने रखा है। इसमें एटलीस्ट जो मैंने सेवन चैप्टर रखे हुए हैं और सभी चैप्टर के जो आंसर्स हैं उसमें जैसे आपका introduction of theory of machine हो गया, ठीक है ना। उसके बाद जो है आपका गवर्नर, बैलेंसिंग, फ्लाई व्हील, जितने भी चैप्टर हैं वो सब मैंने लिखे हुए हैं और चैप्टर वाइज में ही एमसीक्यू में टोटल 500 एमसीक्यू हैं इसमें। इस वाली ई बुक में जो आपको 500 एमसीक्यू मिलेंगे, ये आपको अमेज़ॉन पे भी अवेलेबल है और इंस्टामोजो पे भी अवेलेबल है। ओके स्टूडेंट्स, इन तीनों बुक्स की जो लिंक है मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे और जो मेरी अदर ई बुक्स हैं mechanical कोर की, उनके लिंक भी आपको मेरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। आप यहाँ अमेज़ॉन का भी या फिर मेरे जो डिजिटल बुक स्टोर है, आप वहाँ पर जाके भी सभी ई बुक्स को देख सकते हैं और अपने प्रिपरेशन को बेटर कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अलग interview के साथ में। Okay, thank you.